हेलो दोस्तों आप सभी को जय मसी की स्वागत किया जाता है एक नए वीडियो में वीडियो को पूरा देख लेना और आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी आज एक मसीही जब ये सु मसीह का आगमन होने वाला है तो आप मसीही पाप में गिर्ता चला जा रहा है मेरी बात को याद रखना मसी भाई और बहनो अगर आपका उधार नहीं हुआ होगा तो आपको बहुत बड़ी हान उठानी पड़ जाएगी तब आपको उसी जील में डाल दिया जाएगा जहाप धनवा नभी भी मौजूद है अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो आपको वहाँ कोई दूसरा सुसमाचर नहीं सुनाया जाएगा तब आपको सारे रास्ते दरवाजे बंद हो जाएगे तब आपको उसी अनंतकाल की आग में जलना पड़ेगा तब हैया दया मैया से काम नहीं चलेगा तब आपको उसी अनंतकाल की आग में जलना ही पड़ेगा तिनी भायानक जीलोगी उस जील में करोड़ सेकलो आतमाएं कलपती होंगी इतना हाहा कार मचा होगा इसु ने कहा था आकास और पृत्वी टल जाएंगी मगर ये मेरी बाते कभी ना टेलेंगी इसु ने जो कहा है अपने वचन में वह होके ही रहेगा फैसलाब आपके हाथ में है बताना मेरा काम है जो परमेस और ने मुझे प्रकाशन दिया है फैसलाब आपके हाथ में है सुर्ग जाना चाहते हो कि नर्ग जाना चाहते हो वचन एक जैसा है सबके लिए हैं चाहिवा मसी पर विश्वास करता हो चाहिवा अन्य जाती हो जैसे मत्ती बारा का 36 वचन में लिखा हुआ है और मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो जो मनुश्य अपने मुश्य निकम्मी बाते कहेंगे मिया के दिन हर एक बात का लेखा देंगे कि तुम अपनी बातों ही के कारण दोसी और अपनी बातों ही के कारण निद्रोसी ठाराया जाएगा बाइबल में इस पस्ट रूप से सिछा देती है चाहिवा मसी पर विश्वास करता हो चाहिवा अन्य जाती तब आपको जब परमेशुर अंतिम निया करेगा स्वाध सिंग हासल के सामने और जो जो मनुष्य अपने मुझ से गालिया देते है और गंडी बाते अपने मुझ से निकालते है एक दूसरे के लिए गालिया देते है वे सब अपना अपना लेखा परमेशुर के सामने दें होंगे अभी आपके पास अउसर है समल जाओ और बचा लोगने आपको नर्क जाने से कि कि वहां युक्तियों के लिए नर्क में डाला जाएगा तैयार हो जाओ और हरा दो उस शैतान को वचन से इसलिए पोलिस ने भी कहा था मेरे भाईने और मैंनों कि परमेश और के सारे हत इसको वचन से हराया जा सकता है जो मसीह वचन में मजबूत होगा वही सैतान को हरा पाएगा और जो मसीह वचन में कमजोर होगा वहीं उस सैतान की जाल में फस जाएगा इसलिए बाइबल पढ़ो यहां मसी विरोधी के हाथ में मत पढ़ो अगर यहां पर कोई रह जाएग एक बार मरना और फिर उसका निया करना भज़रूरी है है स्वर्व सक्तिमान पर्भू परमियसर तेरे कारी बड़े और अद्बुद है है युग युग के राजा तेरी चाल ठीक और सच्ची है मगर आज मनुसे सच्चाई को अन देखा कर रहे है कौई भी क्ति नरक जाए अगर आपके पास चाहे जितनी सुन Viel है तो उसे अभी गुट बाई ओल दो ल्ँचा के रख देगी कि वह समय आ पहुच्चा है कि परमियसर अपने चुनी हो का न्याय करे मन फिरा लो अंत का दिन चल रहा है बचा लोग ने आपको नर्क जाने से क्योंकि अगर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना होगा तो पहले तो परमियस्वर आपको साथ साल के लिए इसी पृतिवी पर तड़ पाएगा और पिर उसके बाद उसी अधार पर परमियस्वर आपको नर्क में फैक देगा जाकि आख कभी नहीं बुझेगी और कीड़े कभी नहीं मरेंगे तो क्या हाल होगा उस व्यक्ति का जो व्यक्ति नर्क में जाएगा कीड़े नहीं मरेंगे और आग कभी नहीं बुझेगी अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो आपको वहां से कोई निकालने नहीं आएगा उस धन्वान की तरह एक बुंद पानी के लिए आपकी जीव बैठेगी इसु ने कहा था आउसर को वहमूल समझो आपको आउसर मिला है अपना मन फिरालो एक दूसरे को देखकर अपना जीवन मत बिताओ क्योंकि परमेशर ने आपको चुना है फिर उसने मुझे से कहा इस पुस्तक की भविश वाली की बातों को बंद मत कर क्योंकि समय निकाट है जो अन्याय करता है वह अन्याय ही करता रहे और जो मलीन है वह मलीन ही बना रहे और जो पवित्र है वह पवित्र ही बना रहे देख मैं सीगरी आने वाला हूं इसु साफ कह रहे है कि मैं बहुत जल्दाने वाला हूं हर और हर एक काम के नुसार बदला देने के लिए प्रति ज़ाया चाहेगा और उसी न्याकी के अधार पर आपको वंगों दाल दीया जाएगा दर्पने पह 1965 लकटी नगी इथिनी भाय सज़ा इतना भायानक डंड देगा परमयेसर और कि भी नहीं मरेंगे जिस चमली पर आपको घमंड है एक दिन परम्यास्वर आग में जिन्दा जलाएगा इतनी भयानक जील होगी तब आपको मन फिराने का आउसर नहीं दिया जाएगा क्योंकि आज का सारा का सारा संसार उस दुष्ट के वस में पड़ा हुआ है जिसे परम्यास्वर ने अपने स्वर्ग से नीचे लात मार के गिरा दिया था क्योंकि वह परमयासर का सिंगासन लेना चाहता था इसलिए परमयासर ने उसे और उसकी सारी सेना को नीचे गिरा दिया था और वही सेतान हर सिस्थानों पर अपनी जगा बना कर पैट गया है जैसे लिखा है ये साया की पुस्तक में हे भोर के चमकने वाले तारे तुक्यू कर अकास से गिर पड़ा है तुझो जात जात को हरा देता था अब तु कैसे काट के भोवी पर गिरा दिया गया है परमयासर ने सैतान को पवित्र स्वर्गदूत के रूप में रचा था परमयासर ने उसे इतना सक्तिसाली और सुन्दर बनाया था कि उसे धीरे धीरे घमंड आने लगा परमयासर ने उसे करूब के रूप ने रचा था वा अपनी सुन्दरता के कारल और पद के कारल घमंड से भर गया और वहां परम्यास्वर से भी उचे सिंगासन पर विराजमान होना चाहता था मगर परम्यास्वर जानता था कि इसके इरादे कुछ ठीक नजर नहीं आ रहे हैं वहां परम्यास्वर है वहां परम्यास्वर का सिंगासन लेना चाहता था और परमियसर ने उसकी अर उसकी सारी सेना को नीचे पृतिवऄ पर गिरा दिया था और वही सारी सैतानी दुष्टात्माएं अपनी जगा बना कर बैठ गए हैं हर स्थानों में और उस सैतान को गिरने से पहले एक नाम दिया गया था और उसका नाम लूसिफर है और उसका न्याय परिमेसर ने पहले ही से कर दिया था जैसे प्रकासितवा की वी सद्या के चोदर पंदरा वचन में लिखा हुआ है हम पढ़ देते हैं वैबल से पुरूफाब के लिए और मिर्ति और अधलोक की आग की जील में डाले गए या आग की जील तो दूसरी मिर्ति है और जिस किसी का नाम उस जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना मिला वा आग की जील में डाला गया देखिए अगर आपका उधार नहीं हुआ होगा और संसारिक जीवन बिता रहे हो अगर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना होगा तो उसे स्वर्ग दूत उठाकर आग की जील में डाल देंगे जहां रोना और दात मिशना होगा जहां आग भी जलाएगी और कीले भी काटेंगे बड़े-बड़े कीले होंगे फिर सेवास से कोई निकालने के लिए नहीं जाएगा अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो हमेशा के लिए गए अभी आउसर है और समल जाओ वचन कहता है जीवते हैं परमेशर के हाथ में पढ़ना एक बायानग बात है आप सभी कोई जाए मसे के